नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatya News पर और मैं हूँ आपके साथ भारती सिंह। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने प्रदेश में महिलाओं के खिलाफ लगातार बढ़ रहे अपराधों पर लगाम लगाने के लिए सख्त रुख अपनाया है। प्रदेश सरकार ने मंचलों पर नकेल कसने की पूरी तैयारी कर ली है। योगी सरकार ने इसके लिए मिशन दुराचारी की शुरुआत की है, जिसके तहत अब मंचलों के पोस्टर चौराहे पे चस्पा किए जाएँगे। देखिए इस रिपोर्ट में।
उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने प्रदेश में महिलाओं के खिलाफ लगातार बढ़ रहे अपराधों पर लगाम लगाने के लिए सख्त रुख अपना लिया है। प्रदेश सरकार ने मंचलों पर नकेल कसने की पूरी तैयारी कर ली है। योगी सरकार ने इसके लिए मिशन दुराचारी की शुरुआत की है। सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बड़ा फैसला लेते हुए अधिकारियों को लड़कियों के साथ छेड़खानी करने और रेप जैसी जघन्य अपराध को अंजाम देने वाले शौहदों के पोस्टर सार्वजनिक स्थलों और चौराहों पर लगाने के निर्देश दिए हैं। मिशन दुराचारी का जिम्मा मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश की महिला पुलिसकर्मियों को दिया है। इसके तहत महिला पुलिसकर्मी लड़कियों के साथ छेड़खानी करने वाले शौहदों की पहचान कर उनके पोस्टर्स चौराहों पर चस्पा करेंगी। इसके अलावा मुख्यमंत्री योगी ने साथ में ये भी कहा कि यदि प्रदेश में कहीं भी महिलाओं के साथ किसी भी तरह की आपराधिक घटना होती है तो इसके लिए संबंधित चौकी इंचार्ज, सीओ और थाना प्रभारी जिम्मेदार होंगे। CMYogi ने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि महिलाओं से किसी भी तरह का अपराध करने वाले अपराधियों को महिला पुलिसकर्मियों से ही दंडित कराओ। ऐसे अपराधियों और दुराचारियों के मददगारों के भी नाम उजागर करने का आदेश दिया। महिलाओं और बच्चियों के साथ किसी भी तरह की घटना को अंजाम देने वालों को समाज जाने, इसीलिए चौराहों चौराहों पर ऐसे अपराधियों के पोस्टर्स लगवाए जाएँ। उत्तर प्रदेश में इससे पहले भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दंगाइयों के खिलाफ इस तरह का फैसला लिया था। सरकार ने सीएए को लेकर लखनऊ में हुए प्रदर्शन के दौरान सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुँचाने वाले लोगों के पोस्टर उनके इलाकों में लगवाए थे। मामले ने जब तूल पकड़ा तो मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट में पहुँचा। कोर्ट ने मौलिक अधिकारों का हवाला देते हुए संबंधित अधिकारियों को पोस्टर्स हटाने के आदेश दिए और कहा कि इस तरह के आरोपियों की निजी जानकारी सार्वजनिक नहीं की जा सकती। सूबे की योगी सरकार ने इससे पहले भी महिलाओं के खिलाफ हो रहे अपराधों पर लगाम लगाने के लिए एंटी रोमियो स्क्वाड समेत कई अहम कदम उठाए हैं। बावजूद इसके प्रदेश में महिलाओं के खिलाफ हो रहे ग्राफ में कोई कमी नहीं आई है। ऐसे में अब देखना ये होगा कि योगी सरकार के इस फैसले से प्रदेश में महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराधों पर लगाम लगाई जा सकेगी या नहीं। Bureau report, Jansatya news.
अगर आपको हमारी रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।